Hello everyone, this is Bushra Khan, welcome to SAMAA PODCAST. आज हम बात करेंगे उस लव स्टोरी की जिसके मुल्क भर में चर्चे हैं, bushra bibi और imran khan की, फिर माजी के हीरो और आज के विलन khawar maneka की भी। हाल ही में होने वाले इंटरव्यू में कुछ ऐसा लगता है जैसे गैरत ने जोश मारा है, इतना विक्टिम कार्ड प्ले कर रहे हैं। पहले कहाँ थे? जब bushra bibi और imran khan की शादी हुई तब तो कहते थे जी हमने ये सब कुछ Pakistan के लिए किया है, तो अब क्या हुआ है, अब Pakistan के लिए नहीं किया? इस बार तो ऐसा लगता है जैसे बहुत ज़्यादती हुई है उनके साथ। ये क्या माजरा है? और इतना कुछ है जानने को, इतना कुछ है जिन्होंने मुझे बताना है। मेरे साथ बैठे हुए mister Naeem Hanif, bureau chief SAMAA TV। तो चलिए आइए जानते हैं। अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप?
वालेकुम सलाम बुशरा। जी बिल्कुल ठीक।
मेरे पास तुम हो तो आपने देखा होगा, दानिश कौन है?
देखें, जो टीवी पे ड्रामा मेरे पास तुम हो चला था वो तो मैंने नहीं देखा। हाँ, उसके राइटर जो हैं खलील रहमान कमर, वो मेरे दोस्त हैं, इसलिए मुझे स्टोरी का पता है। हाँ, अलबत्ता ये अभी जो सियासी मेरे पास तुम हो है जिसके चर्चे हैं पूरे मुल्क में, वो ज़रूर मैं देख रहा हूँ। अब इस मेरे पास तुम हो में जो दानिश का रोल है वो यकीनन khawar maneka का है, और शहवार जो हैं वो इस वक्त अडयाला जेल में हैं, और महविश जो हैं वो इस वक्त कोर्ट्स में हैं और केसेस भुगत रही हैं।
You right.
मैं समझता हूँ कि ये वाला जो मेरे पास तुम हो है, इसमें भी बिल्कुल उस कहानी की तरह पैसे की लालच और पैसे की हवस की वजह से आंखें बंद की गईं, और बिल्कुल जो है उस वक्त इन तमाम तर सिचुएशन से ख़ुद को अलहदा रखा गया और एक कंप्रोमाइजिंग सूरत हाल में ये सब कुछ किया गया। एक इंडियन मूवी है, मुझे उसका नाम भूल गया, उसमें एक कपल है इसी तरह का, वो आ, मियाँ बीवी हैं, हस्बैंड जो हैं वो आ, थोड़ा सा बदमाश भी हैं और बीवी जो है वो रकासा हैं, वो डांस वगैरह करती हैं और एक प्राइवेट जो फंक्शंस हैं वो करती हैं, शादी ब्याह पे भी वो डांस कर लेती हैं, बाकी प्राइवेट फंक्शंस भी करती हैं। तो उनका जो स्टाइल है उन साहब का, उनसे किसी ने पूछा कि आजकल कैसा चल रहा है मुनीर भाई, तो वो कहते हैं कि बस बड़ा भाई करम है, इज्जत के साथ भाई सब कुछ हो रहा है, इज्जत के साथ हो रहा है सब कुछ।
इज्जत के साथ हो रहा है। ऑल राइट, ओके।
भाई देखो हम बदमाश लोग हैं, क्या करें, बीवी आर्टिस्ट है, उसको डांस का शौक है, तो मना तो नहीं कर सकते ना भाई। इज्जत के साथ अगर वो जाती हैं, डांस करती हैं, परफॉर्म करती हैं, फ़नून लतीफ़ा है ना भाई, इज्जत के साथ, इज्जत के साथ अगर फ़नून लतीफ़ा में करती हैं, इज्जत के साथ किसी से मिल लेती हैं भाई, तो हमें क्या एतराज़।
अच्छा अच्छा, इज्जत के साथ जाती हैं वो, ठीक है ठीक है।
लेकिन सबके सबसे पहले इज्जत का सवाल है।
अच्छा, मिलना भी इज्जत के साथ होता है।
देखो भाई, पिस्टल हर वक्त मेरे पास होता है, कोई बात करे आपकी भाभी के बारे में ऐसी वैसी तो मैं तो एक मिनट लगाता हूँ, आपको पता भाई, इज्जत के साथ।
वो भी इज्जत के साथ।
देखो फंक्शन आ जाता है, कभी चली जाती हैं, अपनी मर्जी हो चली जाती हैं, फंक्शन करने ना हो, हमने नहीं कभी कहा, फोर्स नहीं किया कभी, फोर्स तो किया ही नहीं कभी, तो वो जाती इज्जत के साथ।
अच्छा, बड़ा एटीट्यूड है भाई, सब कुछ इज्जत के साथ हो रहा है,
और भाई बस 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 सब कुछ इज्जत के साथ हो रहा है। आर्टिस्ट है ना बीवी, क्या करें भाई।
वो भी इज्जत के साथ।
अब वो चली जाती हैं, अब जाते ये थोड़ा ही है कि जाते ही वो डांस शुरू कर दें, अपनी मर्जी से करती डांस वो इज्जत के साथ। वो आराम से जाके बैठती हैं, आराम से कुछ चाय कॉफ़ी पीती हैं, ड्रिंक लेती हैं, उसके बाद वो इज्जत के साथ वो अपने घुंघरू निकालती हैं
ये हाल है। चाय कॉफ़ी इज्जत वाली होती है, राइट?
जी, और वो बांधती हैं और आराम से अपना, हाँ नोट अगर कोई फेंके ना, बहुत बुरा महसूस करती, पहले तो शुरू में तो बुरा महसूस करती, क्योंकि जिंदगी में इज्जत ही कमाई ना भाई,
ऑल राइट। अच्छा, घुंघरू भी इज्जत के साथ होते हैं। बहुत ज़्यादा कमा लिए भाई,
जिंदगी में इज्जत ही तो कमाई, और तो हमारे पास है कुछ नहीं। तो इज्जत के साथ जब वो नोट फेंकते हैं, पहले वो मना करती है थोड़ा, जब नहीं होते ना मना, छिछोरे लोग भी तो होते बीच में, फेंकते रहते नोट, फेंकते रहते, हाथ नहीं लगाती एक भी नोट को, इज्जत के साथ अपना गाना मुकम्मल किया, साइड पे बैठती है, लड़का इकट्ठे करके बैग में डाल देता पैसे इज्जत के साथ।
इज्जत के साथ, इज्जत के साथ।
तो भाई ये है, हमने नहीं कभी कहा भाई, भाई कहीं भी जाए बुशरा, कहीं भी जाए ना, सुबह होने से पहले घर आ जाती इज्जत के साथ,
ये एक एक किताब होनी चाहिए इज्जत के साथ। अच्छा, तो फिर मैं क्या कह रही हूँ, एक किताब होनी चाहिए भाई इज्जत के साथ।
इज्जत के साथ जो कुछ हुआ इज्जत के साथ हुआ भाई। तो इस कहानी का, इंडियन फिल्म के इस किरदार का इस कहानी से कोई ताल्लुक नहीं है। ये तो वैसे ही मेरे ज़हन में एक आ गया, मैंने आपको सुना दिया।
ऐसे नहीं आई आपके जहन में, कुछ ना कुछ तो कोरिलेशन होगा, ऐसे ही नहीं आती आपके जहन में चीज़ें।
मैंने ये तो ये तो ये तो मैंने वैसे ही आपको सुना दिया। अब ये है कि आ, आ जाते हैं हम अपने इस पे, इस इशू पे, ये जो आप डिस्कस कर रही थी, वो ये है कि अगर आपने वो इंटरव्यू देखा है khawar maneka का, इंतहाई एक मजबूर शख्स इंटरव्यू दे रहा था और उससे भी मजबूर शख्स इंटरव्यू ले रहा था।
अच्छा, ये बताइए,
ये इस इंटरव्यू का जो टाइटल होना चाहिए ना, वो होना चाहिए मजबूर टॉक, मजबूर टॉक।
विक्टिम कार्ड प्ले हो रहा है भाई, मुझे तो लगता है करवाया गया ये इंटरव्यू।
भाई आप बॉडी लैंग्वेज देखें एंकर साहब की भी और मेहमान की भी, इंतहाई मजबूरी में ये एक फिक्स इंटरव्यू था, इतनी बात आपने करनी है, इतनी नहीं करनी। एक हजार सवाल उठता था इस इंटरव्यू में कि आप तो कहते थे कि हमने ये फैसला, ये कड़वा घूंट जो आपको जहर लग रहा था इसलिए पिया और डाइवोर्स कर दिया bushra bibi को और आ, उस चेयरमैन पीटीआई के साथ जाने दिया, उसके मुरीद के साथ जाने दिया।
इंडियन फिल्म चल रही है ना, इंडियन फिल्म,
आपकी ख़ानदानी रवायात, आपकी मुआशरती इकदार, आपका रख रखाव, आपकी वैल्यूज़, आपकी डेरेदारी, आपकी गैरत कहाँ गई?
वैल्यूज, एथिक्स तब नहीं थी, तब नहीं थी भाई, तब नहीं थी। सब
आपने जाने दिया। और आपके अल्फाज ये थे, मैं आपको याद करवा दूं, आपके अल्फाज ये थे कि ये सब कुछ हमने मुल्की मफाद में किया, मुल्क के लिए किया। आपने कुर्बानी दी बहुत बड़ी। जब कुर्बानी दी उसके बाद आपने कुर्बानी के बाद पहलवानी शुरू कर दी, आपने डीपीओ चेंज करवा दिया जिसने आपकी गाड़ी को रोका, आपने जो है वो लोगों को जो है वो डराना धमकाना शुरू कर दिया, आपने वज़ीर आला पंजाब उस्मान बुज़दार को बराह रास्त कॉल्स करके ट्रांसफ़र पोस्टिंग और अपने काम करवाने शुरू कर दिए, आपने और आपके बेटे ने रिंग रोड रावलपिंडी और जीटी रोड के ठेके लेने शुरू कर दिए।
गुंडागर्दी
ये कुर्बानी थी।
Pakistan के लिए, ये गुंडागर्दी भी Pakistan के लिए।
इस कुर्बानी से आपकी ज़िंदगी में एक आसानी आ गई, आपकी ज़िंदगी में आसानी आ गई, पैसे की रेल पेल आ गई, आप खामोश रहे। आज क्या होता है, आपके केसेस खुलना शुरू हो जाते हैं, आपके केसेस खुलना शुरू हुए, आपको एंटी करप्शन ने गिरफ्तार किया, अब आपको नैब ने तलब कर लिया, आपको तलबी का नोटिस जाता है तो आपकी गैरत जाग जाती है, आपको याद आता है, आप एक ख्वाब से उठते हैं, आप आप अचानक देखते हैं कि मेरी मिसेस कहाँ चली गई, आपको याद आता है, आपको फ्लैशबैक में चीज़ें याद आती हैं।
हम्म दानिश है भाई, आप दानिश हैं। मेरे साथ ज़्यादती हुई है, ज़्यादती हो गई भाई मेरे साथ।
ये पूरा पूरे का पूरा मेरे पास तुम हो है।
अच्छा ये
आपको याद आता है, आप मीडिया में आ जाते हैं, आप मीडिया में आ जाते हैं। अच्छा आप आ गए, चलें, आपको अचानक याद आ गया, आपने आके सब कुछ पोल खोल दिए, आपने बता दिया आपके साथ आज से तकरीबन कोई साढ़े तीन चार साल पहले क्या जुल्म हुआ, क्या सितम हुआ, किस तरह से आपका हंसता बसता घर संसार उजाड़ा गया।
ये हुआ, ये हुआ, ये हुआ,
आपको याद आ गया, आपने बता दिया, हमको इतनी आपसे हमदर्दी है भाई, आप तो हमारे दानिश हैं, आप तो आज के दानिश हैं, मुल्क की सियासत के आप दानिश बन चुके हैं।
सियासी मेरे पास तुम हो।
और और शहवार जो हैं वो तो पहले अडयाला जेल में, हम शहवार के बारे में बात क्या करें, शहवार तो पहले अडयाला जेल में है भाई।
हम उनके बारे में क्या बात करें भाई, हम तो khawar maneka को देखेंगे।
यार शहवार की तो हम बात नहीं कर सकते, शहवार की कितनी ऑडियोज आई, किस किस तरह की गुफ्तगू वो कर रहे थे।
इतनी ऑडियोज लीक हुई हैं।
शहवार की बात करें तो सीता वाइट की बात करनी पड़ जाएगी, उनकी बेटी टेरियान की बात करनी पड़ जाएगी, वो कहाँ है? हम उनकी तो बात ही नहीं करते ना। वो तो आ, इन बसात यूसुफ की मुझे बात करनी पड़ जाएगी। इन बसात यूसुफ कनाडा में बैठी हैं, मियाँ यूसुफ सलाउद्दीन अलामा इकबाल रहमतुल्लाह अलैह के नवासे हैं, उनकी वो बीवी थी। उनका ये क्लेम है कि मेरी तलाक शहवार ने करवाई।
आपको पता है इस बात का?
यहाँ पे यही चलता रहता है, बस यही चलता रहता है।
इन बसात यूसुफ की जो तलाक हुई मियाँ यूसुफ सलाउद्दीन उर्फ मियाँ सल्ली से, वो किसने करवाई? शहवार भाई ने तो करवाई।
लेकिन नहीं ना, मियाँ यूसुफ तो यही कहते हैं, जब भी उनसे पूछें ये तो झूठ है भाई, ये तो इल्ज़ामात हैं।
आप कितना जानते हैं मियाँ यूसुफ सलाउद्दीन को?
मैं तो नहीं जानती उन्हें, लेकिन आप जानते हैं ज़रूर।
वो दोस्त है ना, आपको पता है चेयरमैन पीटीआई और उनकी दोस्ती जो है, अगर उसकी दास्तानें सुननी है आपने तो फिर मैं दोबारा कहता हूँ, इन बसात इस वक्त कनाडा में हैं, मैं जो है उनका नंबर आपको लेके दे दूंगा, आप स्काइप पे उनके साथ पॉडकास्ट करें, वो आपको सबूत भी देंगे। वो आपको उस वक्त मियाँ यूसुफ सलाउद्दीन की हवेली में जब शहवार भाई आते थे तो वहाँ पे क्या कुछ होता था, क्या क्या अरेंजमेंट होते थे, क्या क्या गुल खिलाए जाते थे, आप बनी गाला भूल जाएंगी, आप ये मेरे पास तुम हो भी भूल जाएंगी।
फिर मुझे लगता है उनसे मिलना पड़ेगा।
आपको मिलना पड़ेगा भाई। आप तो
लेकिन ये देखें ना, उस वक्त तो वो कह वो कहते नहीं थे कि मैं बहकावे में आ गया, और क्योंकि उस वक्त उसने पीपल्स पार्टी ज्वाइन करनी थी और उससे की भी बाद में।
नहीं नहीं, ऐसा कुछ नहीं है। देखें, ये अल्लाह ताला उनको भी ज़िंदगी दे, वो ज़िंदा है अभी। हम किसी ऐसे शख्स की बात नहीं कर रहे जो इस दुनिया में नहीं है या वो किसी की दस्तरस में नहीं है। आप इन बसात यूसुफ से, आ, अब तो इन बसात कुछ और होगा नाम उनका, सारी बात है, इनके साथ तो डाइवोर्स हो गई थी। तो आप उनका ये इल्ज़ाम है फ्रंट ऑफ मीडिया, उन्होंने कहा था कि मेरी डाइवोर्स के पीछे आज के शहवार का हाथ है। और मेरे पास ये भी इतला है कि वो किसी भी वक्त मंजर आम पे आ सकती हैं, वो कनाडा से Pakistan आ सकती हैं, यहाँ पे वो प्रेस कॉन्फ्रेंस कर सकती हैं, यहाँ पे वो बुशरा खान के साथ पॉडकास्ट कर सकती हैं Pakistan आके, और ये सारे राज वो आके बताएंगी सबूतों के साथ।
ठीक है भाई, ठीक है,
मैं सुनी सुनाई बात नहीं कर रहा। तो ये ये जो किस्सा है ना, अगर हम शहवार की बात करें, चेयरमैन पीटीआई की बात करें, तो वो तो दास्तानें भरी पड़ी हैं, हम तो वो बात ही नहीं कर रहे। हम तो बात कर रहे हैं दानिश की कि आज जो है दानिश को किस मजबूरी के आलम में एक टीवी टॉक शो में बिठाया गया, और ऐसा लग रहा था कि होस्ट उसमें आ, किसी ज़रूरी काम से सो रहे हैं होस्ट, और होस्ट उनसे कोई क्रॉस क्वेश्चन ही नहीं कर रहे, कोई बात ही नहीं कर रहे, और ना ही उन्हें इजाज़त थी बात करने की।
ये स्क्रिप्टेड था,
हालांकि वो बड़े ज़बरदस्त होस्ट हैं, वो बाल की खाल निकालने वाले और डेप्थ में जाके चीज़ें करने वाले होस्ट हैं, उन्होंने उस दिन बात ही नहीं की।
ज़बरदस्ती आए हैं भाई वो, क्यों करनी थी, स्क्रिप्टेड था ये तो, करवाया गया इंटरव्यू।
अब ये है कि इसको मैं मानका न्याजी गठजोड़ अगर कह दूं, मानका न्याजी गठजोड़, ठीक है, तो ये इस तरह के आ, आ, जो है ड्रामे और फिल्में, और मैंने वो आपको अभी इंडियन मूवी वाला देखें, आज आपको पूरा एक्ट करके दिखाया है, इज्जत के साथ सब कुछ हुआ।
ये आपने तो मुझे सब एक किताब आ जानी अब इज्जत के साथ, करना जो भी करो इज्जत के साथ।
देखें जो भी हुआ इज्जत के साथ हुआ भाई, इज्जत के साथ करो भाई, किसी से ना हम डरते हैं ना हम किसी से डरने वाले हैं।
हमारा एटीट्यूड भी है, हमारा स्टाइल भी है।
एग्जैक्टली, हम जो भी करेंगे इज्जत के साथ करेंगे, ठीक है।
हाँ जी, इज्जत के साथ।
तो इस khawar maneka साहब ने भी इज्जत के साथ आ, सब कुछ आ, किया। तो अब ये है कि आप को बुशरा मैं याद करवाता हूँ, एक ऑडियो लीक हुई थी जुल्फ़ी बुखारी और bushra bibi की।
हम्म, मैं इसी बारे में जानना चाह रही थी कि इतनी हुई हैं ऑडियोज लीक, लेकिन ये जो क्या ट्विस्ट है
जी जी, वो जो ऑडियो अगर आप थोड़ा याद करो, उस ऑडियो में जब उसका आगाज़ होता है तो वो आ, कहते हैं अस्सलाम वालेकुम मुर्शिद, तो कहती वालेकुम सलाम, आप कहाँ गायब हैं, आप जो हैं मेरे राब्ते में नहीं हैं काफ़ी दिनों से।
भाई, मौकल इर्द गिर्द बताते रहते थे भाई चीज़ें।
और वो उन्हें कहती हैं, आ, उनसे पूछती नहीं है, बताने के अंदाज में कि जैसे उन्हें उनके बारे में उनसे ज़्यादा पता है।
हम्म, सब कुछ पता है।
कहती हैं कि जुल्फ़ी मुझे लग रहा है कि आजकल आपका कहीं अफेयर चल रहा है। उन्होंने कहा नहीं नहीं मुर्शिद, मैं तो इस तरह का नहीं हूँ, मैं तो अच्छा बच्चा हूँ, ना ना मैं तो नहीं हूँ इस तरह का।
इतना हिप्नोटाइज करना किसी को।
उन्होंने कहा नहीं देखो इसमें थोड़ा सा यूँ होता है, अगर चल रहा हो तो इंसान यूँ होता है और सामने वाला अगर इस तरह कर रहा हो बिहेव तो उसको इस तरह से लेना चाहिए। उनको टीच कर रही थी कि मुआशका कैसे चलाया जा सकता है। वो एक जैसे यार जैसे एक बड़ा अच्छा आपने कहा लव गुरु, जैसे एक इंस्टीट्यूट ऑफ रोमांस नहीं खुला होता हमारा मुल्क, और ये लोग हमारा मुल्क चला रहे हैं
गुरु हैं भाई, वो लव गुरु हैं, लवोलॉजी। bushra bibi से पूछे ना कोई, किसी ने कोई अफेयर रखा हुआ है या किसी ने अपने वो
यार। Pakistan जो है ना उन दिनों बिल्कुल एक रोमानिस्तान बना हुआ था और हर तरफ जो है ना एक दास्तानें थी रोमांस की, मुआशकों की, ऑडियो लीक्स।
हम्म,
अजीब सा माहौल नहीं था हमारे मुल्क में, आपको नहीं लग रहा था जैसे जैसे कोई फिल्म चल रही है, हीर रांझा चल रही है या आ, जो है कोई ऐसी रोमांटिक मूवी चल रही है और काजोल भाग रही है और शाहरुख खान पीछे भाग रहे हैं, ट्रेन चलना शुरू हो गई है और वो कहते रुक जाओ, वो कहती ठहर मुझे संभालो सिमरन, और उधर से वो पीछे पीछे जो है ना वो बोल रहे हैं जा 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 बेबी।
सिमरन जा, सिमरन जा, जा बीबी जा।
यार इस तरह का माहौल, इस तरह का माहौल बना हुआ था हमारे।
मुझे आप ये आप ये सोचें कि वो कितना इन्फ्लुएंस करती है लोगों को इर्द गिर्द, पागल बनाए हुए, मौ, मौकल रखे हुए हैं या नहीं रखे हुए या क्या चक्कर है, तुम आजकल ये कर रहे हो, तुम ये कर लो, ये हो जाएगा, फलां फलां फलां। मतलब इतना इसने हिप्नोटाइज किया होना किसी को, इतना वो फैसिनेट कर देना अपने इस इल्म के थ्रू।
देखिए मैं तो उनके बारे में कभी बात नहीं करता, ना मैं करूँगा, ये उनके बारे में आप ही बात कर सकती हैं।
मैं तो हैरान हूँ। आप भी कर सकते हैं,
एक वक्त में एक बुशरा जो है ना काफ़ी है। आपसे बात हो रही है ना, आपसे बात हो रही है।
मैं इजाज़त देती हूँ, आप कर सकते हैं बात।
देखें मसला ये है कि मैं उनको कसूरवार नहीं समझता। मैं रिपीट कर देता हूँ, मैंने रिपीटेडली आपके शोज़ में ये बताया है कि अगर इस गैंग ऑफ थ्री फोर के बारे में आपको इन्फॉर्मेशन चाहिए तो फराह गोगी के आ, सुसर इकबाल गुज्जर साहब ज़िंदा हैं, वो बड़े ही सीनियर मंजे हुए और कंसेक्टिव पार्लियामेंटेरियन हैं, साल साल से वो पार्लियामेंटेरियन रहे हैं। उनकी गुफ्तगू बता रहा हूँ जो उन्होंने लाहौर के एक फाइव स्टार होटल में हमारे साथ की। उन्होंने कहा कि ये गैंग है जो आ, बड़ी सेलिब्रिटीज़, रिनाउंड शख्सियात और इस तरह के रिच जो एक सेलिब्रिटीज़ हैं, ये उनको ट्रैप करती हैं और इनका मकसद पैसा और फेम कमाना। इतनी सी बात है, इसके अंदर पूरी की पूरी कहानी है, इसके अंदर पूरी की पूरी कहानी है। मगर बदकिस्मती ये है, जब सब कुछ हो रहा था उस वक्त हमारे इदारे क्या कर रहे
सोए हुए थे, लंच पे गए हुए थे।
थे? लंच पे कह सकते हैं, मैं सोए हुए नहीं कह सकता। जब चीज़ें जो हैं वो आ, पता थी आपको, आप शादी से पहले ही ऊपर आपका घर है शहवार का, और बनीगाला से नीचे जो है
और नीचे महविश का घर है।
महविश रिहाइश पजीर हो गई और वहाँ आस्ताना बना लिया और वहाँ लोगों का आना जाना शुरू हुआ और मेल मुलाकातें, और बिल्कुल एक जैसे आप तेरे घर के सामने हम अपना घर लेंगे, सुना हुआ आपने? तो इस तरह की यहाँ से कहानियाँ शुरू हो रही हैं, चीज़ें हो रही हैं। और बहरहाल ये एक बड़ा ही तकलीफ़ देह सा मरहला है जिससे हम गुज़र रहे हैं कि हम अपनी नई नस्ल को क्या बता रहे हैं अपने कि हमारी लीडरशिप मुल्क की ये है, हमारे मुल्क की भागदौड़ ऐसे लोगों के हाथ में रही है और आज भी ये कोशिशें जारी हैं कि किसी तरह ऐसे लोगों के हाथ में भागदौड़ चली जाए, ना जहाँ पे ना कोई मुआशरती इकदार हैं, ना कोई एथिक्स हैं, ना कोई रवायात हैं, ना कोई ना कोई इवन मजहबी एक जो इकदार है और एक शरई जो हमारा निज़ाम है ना उसको फॉलो किया जाता है कि इद्दत जो है उस पर शिद्दत हावी आ जाती है और इद्दत पीछे रह जाती है और शिद्दत जो है ना वो बढ़ जाती है और निकाह हो जाता है उसके दौरान।
इम्पॉसिबल, उसके मुताबिक भी नहीं है ना। क्या ये क्या लोगों को दिखा रहे हैं, क्या सबक दे रहे हैं और क्या मतलब what's going on, it's it's ridiculous. मुझे नहीं लगता कि ये हुकूमत आनी चाहिए दोबारा।
बुशरा, मैं उनकी तरफ से आपसे माफ़ी मांगता हूँ, सॉरी, आइंदा ऐसी हरकत नहीं करेंगे ये लोग।
बस दिल तो मेरा बहुत दुख है।
मैं आपसे देखो, मैं गारंटी तो नहीं कर सकता, मगर मैं रिक्वेस्ट करता हूँ एक मौका और दे दो बुशरा, एक मौका दे दो इनको,
आपको लगता नहीं करेंगे? इनसे रिक्वेस्ट करें बस, इनसे इतना सा मिलना है इनको मौका।
बुशरा सुधर जाएंगे। देखो अब दानिश ने भी जेल काट ली, शहवार बददस्तूर जेल में है, महविश जेल के दहलीज पर हैं। एक दफ़ा माफ़ कर दो, मौका दे दो, दे दो मौका एक दफ़ा।
नहीं नहीं नहीं, माफ़ी नहीं मिलनी।
अब तो अब तो जितने बाराती थे उन्होंने भी आके फ्रंट ऑफ मीडिया बता दिया है कि ये सब कुछ हो रहा था।
नहीं नहीं नहीं, माफ़ी नहीं मिलनी।
आप सोचो, इस प्रेम कहानी के और इस बारात के, इस बारात के जितने बाराती थे उनमें 80% जो हैं अब तक मीडिया पे आके front of media press conference के जरिए, टीवी इंटरव्यूज के जरिए, मुख्तलिफ न्यूज़पेपर इंटरव्यूज के जरिए बता चुके हैं कि ये सब कुछ गलत मलत और इस तरह का गंद ये सब कुछ हो रहा था, ये एतराफ़ कर चुके हैं।
क्या ट्विस्ट है, क्या ड्रामा है। हम्म।
और हम लोग साथ आ, शामिल थे उस सेंस में कि हम लोग मौजूद थे, हमारी मौजूदगी में सब कुछ होता रहा, हम आई विटनेस हैं, हम गवाह हैं, आ, हम जो हैं चलते फिरते सबूत हैं इस तमाम तर कहानी के।
मैं तो हैरान हूँ कि आगे क्या बनेगा।
एक दफ़ा माफ़ कर दो इनको।
मैं माफ़ नहीं कर सकती। मेरे पास तुम हो में क्या हुआ था इन पे दानिश के साथ?
देखो खलील रहमान कमर से लाइनें बदलवाओ एंड पे इस कहानी का एंड।
चलो खलील रहमान से कहते हैं भाई ज़रा ट्विस्ट एंड चेंज करें, कुछ रियायत बरती जाए।
नहीं नहीं, ये खलील खलील साहब से कहना पड़ेगा कि इस कहानी को थोड़ा सा एंड पे एक ट्विस्ट दें कहानी में, इसको चेंज करें।
उनसे मिलना पड़ेगा और उनसे कहना पड़ेगा कि ज़रा कहानी को ज़रा एंड पे ना ट्विस्ट लेकर आए।
वो मैं कह दूँ जी एग्जैक्टली, लेकिन आप थोड़ा थोड़ा सा
कोशिश कर रही हूँ, कोशिश कर रही हूँ।
प्लीज़ प्लीज़ कोशिश करो, पहले खुद को संभालो, निकलो निकलो इस कहानी से निकलो।
ये सब्र ही आएगा तो फिर सब ठीक होगा।
ये जो,
ये लव स्टोरी भाई हर जगह चर्चे हैं इसके, और मैं तो इतना कुछ जानना चाहती हूँ, मुझे तो ऐसी क्यूरियोसिटी कोई मेरे सर पे सवार है कि मैं हर एक चीज़ जानना चाहूँगी, और आपके पास तो एक्सक्लूसिव रिपोर्ट्स होती हैं।
भाई ये जो असल में आप जैसी लड़कियां ना, आप जैसी लड़कियां ऐसी कहानी सुनते या देखते देखते अपनी हंडिया जला लेती हैं।
नहीं नहीं नहीं,
भाई किचन की तरफ तो ध्यान दो बुशरा, किचन की तरफ ध्यान दो। इन्होंने नहीं बाज आना, इन्होंने बाज नहीं आना।
उसके लिए कोई बैकअप प्लान है?
इस मुल्क में ये कहानियां रुकनी नहीं, इस मुल्क में आ, ये हरकत व सकनात थमनी नहीं। आप अपनी किचन की तरफ तवज्जो दो प्लीज़। एक दिन तो, एक दिन तो हंडिया ठीक पका लो कम अज़ कम।
चलिए नेक्स्ट टाइम पॉडकास्ट में सैंडविचेस मंगवाते हैं और फिर दोबारा से इस लव स्टोरी के आगे जो चीज़ें चल रही है उसको डिस्कस करेंगे, क्योंकि अभी तो बहुत कुछ जानने को है।
चलें।
वी नेवर नो कि आगे क्या होगा क्या नहीं होगा। There is a lot going on. Of course हमें नहीं मालूम होती चीज़ें, लेकिन हमारे साथ मिस्टर नईम हनीफ ब्यूरो चीफ जब भी मौजूद होते हैं तो बहुत कुछ जानने को मिलता है। Thank you for being here today. Thank you guys for watching us. Just stay tuned. Do not forget to share, like and subscribe our SAMAA PODCAST. Till then, Bushra Khan's leaving. Bye bye.